Union Public Service Commission UPSC के उपर में कलंक लग गया अभी एक केस को लेकर जो केस था पूजा केड कर वाला केस अभी बोला एक है कि UPSC की जो इमेज है वो एफेक्ट हुई है भोजाद है क्योंकि जब पूब्लिक ली यहाँ पर डिसकस किया गया पूजा केडकर का केस यहाँ पर नघर. गोएजाम के बने के बाद में पिर एपना फॉर्म भरने के टाइम बाद कि हम तो OBC में आते हैं,ardgt में आते हैं,ard så capacω Good Union Public Service Commission UPSC के उपर में कलंक लग गया अभी recently एक case को लेकर जो case था पूजा केड कर वाला case पर लेकिन वो तो एक case था ही साथ साथ में देश के education और exam system पर कलंग लग गया neat exam को लेकर जब यहाँ पर उसके result आए और उसके अंदर में जो fake चीजें हाँ पर देखने को मिली खासकर exam के time पर भी तो यह लगा किया किस तरीके से चीज़ों को यहाँ पर लेकर चलना चाहिए तो अभी फिलाल इसी को लेकर UPSC ने means के अंदर भी question पूछ डाला भाई साथ इतना important topic हो गए हाँ पर यह जब 2024 के topic आप लोग के सामनी हाँ पर आ रहे थे तो इसलिए आप लोग इसको जहां से सुनिएगा अभी बोलाएगे कि UPSC की जो image है वो effect हुई अब हो जाद है क्योंकि जब publicly हाँ पर discuss किया गया पूजा केड़कर का case यहाँ पर कि कैसे एक लड़की ने अपनी identity को change करकर UPSC के मुह पर तमाचा मारा गुमा गुमा कर और बार बार अपने attempt खतम होने के बाद भी attempt बढ़ाती रही तो यह UPSC का खोकलापन दिखाता हूँ यहाँ पर नजर आया यह particular system कि कुछ ने कुछ तो ऐसी कमी है UPSC के अंदर में जो improve होनी चाहिए इसलिए कहते है कि किसी इंसान को यह नहीं बोलना चाहिए कि तो 100% improve हो चुक है अगर कोई इंसान अगर आज की रेड़ में 100% improve हो जाए तो भाई साब वो एक ideal condition मच जाती है कहीं ने कहीं improve करने वाली position रहती है अभी same condition NEET का exam हुआ National Elisibility Come Interest exam जो doctor बनाता है देश के अंदर में भाई उसके अंदर भी दुनिया भर के flows आप लोग को देखने को मिलें किस तरीके से आपर condition चलती है नजर आई तो यह जो loophole है loophole किया इनको तो मैं black hole बोलूगा है हाँ पर आज के रेड़ में यह जो black hole है जो यह hole है जो gaping system के अंदर में यह सारे के सारे हम लोग को देखने को मिलेगा क्योंकि exam conduct कराने में miss management आप लोग को देखने को मिल रहे है OBC या फिर economically weaker section के reservation को लेकर income certificate जो लोगों के द्वारा बनाय जा रहे है उसमें धांगले बाजी आप लोग को देखने को मिल रहे है आप लोग यह तो देखते हो कि certificate बनाया गया है वो भाई साब सही authority ने बनाया है कि नहीं बनाया है आप लोग यह नहीं देखते कि उस authority ने क्या background condition चेक कि जिसको आप लोग economically weaker section में रख रहे हो क्या वो इंसान reality में economically weaker section में रखने रहा है कि इंसान है या फिर बस certificate बना कर देजा ठप लगा कर तो income certificate issue किया जता है तैसिलदार के द्वारा जो कि state government का SDM जो आप लोग एक्जाम होता है state pieces का वो एक्जाम देते हो तो यहां पर एक कोश्ट तैसिलदार की मिलती है यहां पर तो तैसिलदार जो है वो यहां पर important role play करते है यहां पर अगर तैसिलदार के sign यहां पर हो रहे है उस certificate के उपर में तो सबसे पहले तो तैसिलदार का गला पकड़ो जाकर कि तुमने इन date है भाई साब उनके father की income क्या है उसको कोई consider नहीं कर रहे है खेती बाड़िया तो ठीक आप लोग count नहीं कर रहे है उसके business कितने चल ले है क्या चल रहे है आप लोग उसको unclear category में उसको रखते हो कहीं नहीं कहीं आप तो जब income के बारे में आप लोगो बतानी चल रहे है त कोई certificate तयार कैसे कर रहे हूं यह तो बता दो बस बोल दिया कि certificate देना है और certificate दे उठागे और यही कानी आप लोगी चल रहे है तो किस level पर आप लोग यहां पर यह चीज़ें कर रहे हूं एक्जाम के अंदर में कोई दिक्कत नहीं है एक्जाम पर question mark मत लगाएगा कभी आ कारे में मैं बात करो यहां पर यह मत समझ लेना कि एक्जाम के अंदर में नगल चल रही है UPSC के लिए तो उसके लिए आप लोग सतर्क रहे है उसमें कोई दिक्कत नहीं है ठीक है तो यहां पर condition के है अभी same situation जो यहां पर यह वाली चल रही है OBC economically weaker section की same condition disability certificate में fraud हो रहे है एक इंसान जो हो किस लेवल का disabled है आप लोग यह चेक ही नहीं कर रहे हो ढंक से disability की category को exploit किया जा रहा है क्योंकि proper कोई verification करने वाला है यह certificate दे लिया और certificate लगा लिया मतलब सोच के देखो मैंने यह बोला था कि दिव्यांगन जो बच्चे हैं उनको 50% discount दिया जाएगा SLV के courses के उपर में भाई एक महीने के अंदर में कई सारे admission हो गए मैंने का इतने दिव्यांगन बच्चे आगई UPC तैरी करने के लिए इतनी जल दी मैंने का यह क्या घपले बाजी चल रही है यार मैंने बोला कि जो आज की date में जो खासकर बहुती weaker section है खासकर अगर बात करें ए किस लेवल पर लोग यहां पर इसका फाइदा उठाने के लिए अगर किसी इनसान के 10,000 रुपे बच रहे हैं 500 700 रुपे लगा कर तो इसमें दिक्कत क्या है 500 700 रुपे 1000 रुपे का certificate बना लो तो corruption का level इस तरीके से आप लोग यहां पर consider कर सकते हैं तो यह चीजे जरूरी है कि इनको कैसे deal किया जाए हैं अगर इस तरही condition निकल कर आते हैं तो candidate जो हैं यह fraud कैसे कर पा रहे हैं OBC को लेकर SC को लेकर ST को लेकर disability को लेकर क्रेमी लियर को लेकर इसके उपर में आप लोग को देखकर चलना पड़ेगा और यह ground level की problem है आप लोग इसको उपर उपर से दे attempt बढ़ा चुकी है और वह बात की बकाईदा ट्रेनिंग ले रही है आज केड में systematic way में उसको cattle alert कर दिया गया है तब जाकर उसकी खोड़ी सी बत तमीजी हो कि जिसके चलते उसका फड़ा फास हो गया वन्ना तो वह तो बढ़ापे तक सांदार तरीके से enjoy करती हूं retirement हो कर अगर यह publicly ऐसा news ना बन जाती है तो समझ रहे हैं आप लोग है तो system के अंदर में proper scrutiny होनी चाहिए proper verification होना चाहिए कैसे यहाँ पर complaint फाइल करनी है कैसे उसको लेकर चलना है बस सस्तक के नहीं चोड़ना है proper सारी चीज़ें यहाँ पर होनी चाहिए और खासकर जो सिफारिश चलती है होनी भाई सब certificate दे दिया यह certificate लगा दिया DOPT ने भी माल लिया और सब मानते हो इसको चल रहे हैं वहाँ पर उसको उसको बकाइदा कैडर दे दिया तो यह proper fairness होना चाहिए इसके अंदर में ऐसा नहीं कि आप लोग system के उपर में question mark लगा दो आज की date में एक इंसान के सर को एक इंसान के सर को यह पूरा इंसान है इसके सर को cut करकर इस इंसान के सर को इस दूसरे इंसान के सर पर replace करने की भी technology है जा कर सर्च कर लेना YouTube पर वीडियो मिल जाएगी तो क्या हम लोग transparency नहीं ला सकते यार यहां पर अपने exam के अंदर में ऐसी technology नहीं हमारे पास मे भाई बोडी के एक एक बोडी सेल का एक एक पार्ट को हम लोग आज की रेट में scan कर सकते हैं तो क्या हम लोग प्रोपर आज की रेट में यह fraud नहीं पकड़ सकते हैं तो इसका मतलब system में गड़े हैं तो सबसे पहले उन गड़ों को बरो तो transparency use transparency लेकर आओ technology का इस्तमाल करत वे selection processor के अंदर में ताकि लोगों का trust बना रहे हैं इसके उपर में आधार card आप लोग subject के लेकर पहुंच जाते हो तो आधार card के इस्तमाल कर लो भाईसा fraud को पकड़ने में पलेकिन उसमें भी biometric में कई सारे fake आधार card आप लोगो देखने को मुझते हैं तो इसलिए इसको पहले ससक्त बनाओ आप लोग पहले तो यहां पर लेकर चलो तो ground level पर आप लोगो चीज़ों को connect करना पड़ेगा यहां पर national level पर एक standard तयार को आप लोग यहां पर यह थोड़ी ना कि national level की तो चीज़े सुधार ली state level पर exam ही नहीं करा रहे पोस्पॉन पे पोस्पॉन कर करती है उनको exam century नहीं मिल रहे है ऐसी चीज़ निकल करा रही है आरो यारो के exam पहले उनके अलग अलग देखने को मिलेते हैं उसको merge करने की बात की जा रही है इसके ओपर video बनाओंगा proper जो की exam की त्यारी कर रहे है तो slv civil services वाला जो अपना channel है उसके उपर में यह video आप ल रहे है और दूसरे नहीं कर रहे है प्रोपर verification होनी चाहिए इसी आप लोगों देखा होगा UPSC ने साब साब बोल दिया कि latest photo लेकर आना फोटो के अंदर में दाड़ी नहीं होनी चाहिए फोटो के अंदर में टोपी नहीं लगी रहनी चाहिए चस्मा हो तो exam देने भी चस् को लेकर कोई ऐसे certificate लेकर आता है कोई पी चाहिए कोई officer चाहिए लेकर आता है फिर college certificate कोई देता है उनको बनाकर तो दोनों को लपेटे में लोग सीतों को भी बनाने वाले इसे के साथ में एक judiciary principle ठीचान लेकर की जो continuing candidate है भाईसाब उनको एटलिस चीजे डिनाई ना की जाए अपोर्चूटी फूडूलेंट के तोर पर पता चला कोई फ्रोड करकर एक दिव्यांग गन की सीट कोई ऐसा इंसान लेकर चला गया जो प्रोपर दिव्यांग थाई नहीं वह यह बोला गया कि उनको दिखाए na दे रहा है वह प्रोपर देख रही है वैसा हो कहरे है कि इसकी आंखों में कमी है उसको दिव्यांग गन बता कर यहां पर उसको प्रोपर वह फान दिया फिर कहीं और दिक्कत होगी उसको यहां पर तो यह चीज़े आप लोगो समझने पड़ेगी जो की जरूरी है अगर यह नी समझोगे तो फिर दिक्कत है देखने को मिलेगी तो यह बात यहां पर बोली जा रही है तो इसके अंदर में proper penalty रहनी चाहिए तब ही जाकर यहां पर चीज़े आप लोगों को सधर्ती न जराएगी एक इंट्रेसिंग चीज और सजेस्ट की जा रही हां पर इन लोगों के द्वारा जो डिसकस कर रहे थे इस पर्टिक्लर टोपिक को इस आर्टिकल के अंदर में तो दूसरी इंट्रेसिंग चीज़े क्या है एक तो यहां पर असोक जो की फॉर्मर एजुकेशन सेक्रेटरी है दूसरी हाँ पर एसस जुमान था है यह फॉर्मर चेर्मैन है और इंडिया कांसिल ओफ जो टेकनिकल एजुकेशन तो दोनों सजेशन जो दे रहे हैं उसमें एक सजेशन बड़ा इंटरसिंग है आप इन्होंने बोला कि एक aptitude test होना चाहिए for civil services यह कैसा aptitude test है आप लोगों ने defense की तैयारी कभी किये एंडिया या फिर cds का कोई एक्जाम दिया आप लोगों ने एंडिया फिर cds का या फिर अगर आप लोग बीटेक हैं तो क्या आप लोग TGC entry के थुरू आप लोग SSV देने गए हैं तो उसी तरीके के exam के यहां पर बात की जा रही है ताकि उस इंसान को proper समझा जा सके परका जा सके तो defense service में जिस तरीके selection किया जाता है तो UPSC के exam भी आप लोगों यहां पर इसी तरीके से लेकर चलना चाहिए ताकि candidate का एक proper selection किया जा सके तो यहां पर structural reform की यहां पर बात की जा रह तो यह पूरा article यहां पर इसके बारे में बात कर रहे हैं important है बहुत ही जादे इसको इहां रखेगा कोई भी doubt इसको लेकर आप लोग के मन में नहीं होना चाहिए बाकि आप लोगों की क्या रहे हैं यह सही है या फिर गलत है इसके बारे में कि आप लोग को कोई suggestion है तो इस टेमेंटिक वे में आप लोग को समझ नहीं है ठीक है ना